नमस्कार। प्रिय दर्शकों, आज के इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए नवंबर का महीना कैसा रहने वाला है। हमेशा की तरह एक एक बिंदु को समझेंगे कि किस प्रकार नवंबर के महीने में आपका स्वास्थ्य दृष्टिकोण क्या संकेत दे रहा है, धन की स्थिति किस प्रकार आपके लिए कार्य करेगी, कर्म क्षेत्र, भाग्य, शिक्षा, यात्रा, दाम्पत्य जीवन और प्रेम संबंधों की स्थिति नवग्रहों की गोचरीय स्थिति के आधार पर नवंबर के महीने में आपके जीवन में क्या बड़े बदलाव लाने जा रही है, यही अग्रिम जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। और हमेशा की तरह फिर से कहूंगा कि जब नियर फ्यूचर को आप ग्रह गोचरी अवस्था के आधार पर समझ लेते हैं तो किसी भी प्रकार की प्लानिंग को करना आपके लिए बड़ा ही सहज हो जाता है। पहली अवस्था में चर्चा करते हैं आपका स्वास्थ्य दृष्टिकोण क्या संकेत दे रहा है। ये आपका लग्न होता है और लग्न के स्वामी होते हैं आपके मंगल महाराज। कहाँ विराजित हैं? तो भाग्य भाव में। वैसे तो भाग्य भाव में लग्नेश का होना बड़ा अच्छा होता है, किंतु इस स्थान पर मंगल महाराज नीचस्थ अवस्था में आ चुके हैं और नीचस्थ अवस्था में मंगल महाराज का होना ये आपके स्वास्थ्य को तो प्रभावित नहीं करेगा, किंतु कहीं ना कहीं आपके पिता के स्वास्थ्य को प्रभावित करता हुआ अवश्य रूप से पाया जाता है। ऐसे में अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना इस महीने में आपके लिए आवश्यक रहेगा। बात करें यदि धन दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो ये आपका धन भाव होता है और धन भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति की स्थिति आपके सप्तम भाव में बनी हुई है। देवगुरु बृहस्पति का सप्तम भाव में होना आपके लिए बड़ा ही अच्छा माना जाएगा, किंतु देवगुरु बृहस्पति भी अब वक्री हो चुके हैं, तो कहीं ना कहीं आपको षष्ठम भाव का फल भी दे रहे हैं। और षष्ठम भाव का जब फल देंगे, धन की स्थितियों को आपके पक्ष में तो लाकर खड़ा करेंगे, किंतु अवस्था कैसी देखने को मिलेगी कि किसी भी प्रकार से आप सोच रहे हैं कि ये कार्य मेरा पांच सात दिन में हो जाएगा, हो सकता है उसमें दस दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन की स्थिति का योग बने। धन से संबंधित कार्य जरूर पूर्ण करेंगे, किंतु वक्र गति के चलते उसमें छोटे-छोटे से ऑब्स्टेकल भी आपको देखने को मिलेंगे। बात करें यदि कर्म दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो यह आपका कर्म भाव होता है और कर्म भाव के स्वामी होते हैं सूर्यदेव। कहां विराजित हैं? आपकी कुंडली के द्वादश भाव में, नीचस्थ अवस्था में बने हुए हैं। कब तक? तो यहां देखिए 16 नवंबर 2024 को सूर्य महाराज आपके लग्न में आ जाएंगे। 16 नवंबर 2024 के पश्चात तो आपके कर्म क्षेत्र की स्थितियां बेहद सुंदर स्वरूप में कार्य करेंगी, किंतु 16 नवंबर तक यदि आप जॉब कर रहे हैं तो मेरा आपको रिकमेंडेशन रहेगा अपने बॉस कलीग से उलझने की अवस्था को ना प्रकट करें, अपने कार्य पर फोकस रखें, जो चीजें let go की जा सकती है उन स्थितियों पर फोकस कीजिएगा। अगर व्यापार कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपकी डील के अंदर डिले देखने को मिल सकता है।
आप जैसा सोच रहे हैं उन स्थितियों में रुकावट का योग देखने को मिल सकता है। पहली अवस्था में सिर्फ 16 दिन तक आपको जैसा चल रहा है उसे चलाने देना है। किसी भी प्रकार का फ्रस्ट्रेशन, डीमोटिवेशन अपने अंदर नहीं लेकर आना है, क्योंकि 16 नवंबर के पश्चात आपके कर्म के स्वामी सूर्य महाराज केंद्र के स्वामी होकर केंद्र में प्रवेश कर जाएंगे। और विश्वास मानिए, एक तारीख से 16 तारीख तक जो कार्य आपके रुकेंगे, बचे हुए दिनों में उनकी रिकवरी करने की बाध्यता भी वही ग्रह लेगा जो एक तारीख से 16 तारीख तक आपके लिए कर्म क्षेत्र से संबंधित ऑब्स्टेकल क्रिएट कर रहा है। और यही फायदा होता है आपको मासिक राशिफल को जानने का। जब आप ये जान लेंगे कि किस समय से मेरे लिए क्या समस्या हो सकती है, क्या मुझे करना है, क्या नहीं करना है, तो आप स्वतः से मानसिक रूप से बड़े शांत रहते हैं कि हाँ, इस समय में मेरे कर्म भाव के स्वामी सूर्य महाराज अच्छी अवस्था में नहीं चल रहे हैं, कार्य थोड़ा डिले हो रहा है, ठीक है, 16 तारीख के पश्चात तो ये हो ही जाएगा। और उस सकारात्मक दृष्टिकोण से जब आप अपनी प्लानिंग 16 तारीख के बाद की करेंगे, स्वतः से आपके लिए बेहद सुंदर स्वरूप के कार्य बनते हुए दिखाई देंगे। बात करें यदि भाग्य दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो यह आपका भाग्य भाव होता है, जहां आपके लग्न के स्वामी मंगल महाराज विराजित हैं। आपके भाग्येश चंद्र महाराज महीने की पहली तारीख में द्वादश भाव में बने हुए हैं। उसके बाद सवा दो दिन से ढाई दिन के अंदर ये राशि परिवर्तन करते रहते हैं, किंतु द्वादश भाव में होना ये एक संकेत होता है कि नवंबर के महीने में आपके लिए थोड़े से फिजूल के खर्चे भी अधिक देखने को मिल सकते हैं। आपकी सेविंग भी थोड़ी सी डगमगाती हुई दिखाई दे, इस प्रकार का योग बनेगा। बहुत मेजर स्थिति नहीं है, 16 नवंबर के पश्चात बड़ी अच्छी रिकवरी का योग बनेगा, किंतु 1 तारीख से 16 तारीख तक आपको खर्चे अधिक देखने को मिल सकते हैं। बात करें यदि शिक्षा दृष्टिकोण, विद्या दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो यह आपका विद्या भाव होता है और विद्या भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति एक अच्छी स्थिति के अंदर बने हुए हैं, वक्र गति में बने हुए हैं, तो विद्यार्थियों को भी इस समय में अपनी विद्या पर कंसंट्रेशन पावर को एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाकर अपने पक्ष में लाने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा कहीं ना कहीं आलस्य प्रवृत्ति कर लेंगे, हो जाएगा, इस प्रकार के भाव भी आपके मन में आते हैं जो कि किसी भी विद्यार्थी के लिए अच्छे नहीं माने जाते। ऐसी अवस्था में आप अपनी विद्या के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा। प्लेसमेंट के आधार पर गुरु महाराज बड़ी अच्छी अवस्था में बने हुए हैं और ये ज्ञान के कारक ग्रह हैं। जब आप अपनी तरफ से थोड़े से भी एफर्ट्स लगाते हो तो इनका ज्ञान सदैव आपके लिए कार्य करता हुआ पाया जाता है। बात करें यदि यात्रा दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो यह आपका यात्रा भाव है और यात्रा भाव के स्वामी शुक्र महाराज आपके लग्न में बने हुए हैं। कब तक रहेंगे? तो 7 नवंबर तक। उसके पश्चात में ये आपके लिए धन भाव में जा रहे हैं।
यात्रा स्थान के स्वामी का एक अच्छे भाव में होना ये तो आपके लिए अच्छा है, किंतु अभी हमने चर्चा की कि आपके कर्मेश नीचस्थ अवस्था में बने हुए हैं। ऐसे में यदि आप व्यापारिक यात्रा करने का विचार कर रहे हैं तो मेरी रिकमेंडेशन आपको यही रहेगी, 16 नवंबर के बाद के व्यापार स्थान की व्यापार यात्रा के बारे में विचार कीजिएगा, आपके लिए बड़े अच्छे योग बनकर आएंगे। एक तरफ यात्रा भाव का स्वामी धन भाव में होगा और दूसरी स्थिति में कर्मेश आपका लग्न में आ जाएगा। आपके द्वारा की गई कार्य यात्रा निश्चित रूप से बड़ी सफलता का योग बनाएगी। भौतिक सुखों को अर्जित करने वाली यात्रा पूरे महीने कर सकते हैं। बात करें दाम्पत्य स्थिति का योग क्या संकेत दे रहा है, तो यह आपका दाम्पत्य भाव होता है और दाम्पत्य भाव के स्वामी शुक्र महाराज लग्न में विराजित हैं 7 नवंबर तक। उसके पश्चात में ये धन भाव में चले जाएंगे। तो ये महीना जितने भी वृश्चिक राशि वाले लोग हैं, दाम्पत्य जीवन को लेकर आपके बीच में यदि कोई अंडरस्टैंडिंग भी बनी हुई है, न किसी प्रकार की अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू देखने को मिल रहे हैं, वो भी समाप्त होंगे। आप अपने पार्टनर के साथ अच्छा खासा समय स्पेंड करें। अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू को समाप्त करते हुए मन प्रसन्नता के योगों की स्थिति आपके लिए दाम्पत्य जीवन में बड़ी अच्छे से कार्य करती हुई दिखाई देगी। प्रेम संबंधों की अवस्था, यह यह स्थान आपका प्रेम भाव भी है। प्रेम भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति अच्छे भाव में तो विराजित हैं, किंतु वक्र गति में बने हुए हैं। आपकी ओवर एक्सपेक्टेशन, किसी भी प्रकार के छोटे-छोटे बातों पर आर्ग्यू करना, डाउट करना, ये स्थितियां आपके रिलेशनशिप को खराब कर सकती है। तो इन चीजों से बचकर अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू ना क्रिएट हो, इस पर फोकस कीजिएगा। बात करें यदि शुभ रंग, शुभ अंक और शुभ दिवस की, किंतु उससे पहले एक अवस्था आपको जरूर बताना चाहूंगा कि 15 नवंबर को, यहां देखिए 15 नवंबर को शनि महाराज वक्री से मार्गी हो रहे हैं और ये अब आपको पूर्ण रूप से शुद्धिकरण में चतुर्थ भाव का फल देंगे और भौतिक सुखों की स्थिति को आपके पक्ष में लाने के लिए, जनता में यश मान और प्रतिष्ठा दिलाने के लिए, कर्म क्षेत्र में बेहद सुंदर अवस्था में रिजल्ट देने की बाध्यता शनि महाराज अब अपने हाथ में लेने जा रहे हैं। तो ये एक बहुत सुंदर योग आपके लिए बन रहा है। शुभ रंग की यदि हम चर्चा करते हैं तो किसी भी प्रकार से पीले रंग का और काले और नीले रंग का जितना ज्यादा आप अपने सराउंडिंग कलर थेरेपी स्वरूप के अंदर इसे एक्टिवेट बनाकर रखते हो, ये आपको सकारात्मक दृष्टिकोण, सकारात्मक ऑरा क्रिएट करेगा। कोई भी बड़ा कार्य यदि आप करना चाह रहे हैं जो आपको आर्थिक दृष्टिकोण से प्रभावित कर सकता है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा सोमवार के दिन, गुरुवार के दिन और शनिवार के दिन करें। और 16 नवंबर के पश्चात में आप रविवार के दिन कोई भी कार्य करते हैं, इसमें आपको सफलता मिलना तय हो जाता है। शुभ अंक की यदि हम चर्चा करते हैं तो इस महीने के आपके शुभ रंग अंक रहेंगे 9 नंबर।
जी हाँ, सिंगल डिजिट में या टोटल के मूलांक में किसी भी प्रकार से अगर आप नो नंबर को यूज करते हो, ये नंबर बन जाएगा आपके लिए लकी चार्म। ब्रह्म की के बारे में चर्चा करें तो पहली अवस्था में आपके लग्नेश की स्थिति को ठीक कीजिए। यहाँ जब लग्नेश व्यक्ति का व्यक्तित्व, आचार, विचार, व्यवहार, स्वभाव, इनका स्वामी ही पीड़ित हो तो डिसीजन, निर्णय परिपूर्णता की अवस्था को दर्शाकर दे नहीं पाते। और इस अवस्था के चलते आपके लिए बड़ा अच्छा योग बनता है। हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, ओम भूमाय नमः का जाप करना बहुत अच्छा है। शनि की अवस्था को अपने पक्ष में लेकर आते हैं तो ये वक्री से जो मार्गी अवस्था में आ रहे हैं, ये निश्चित रूप से देंगे आपको बहुत बड़ा उपहार। ओम शन शनैश्चराय नमः का जाप करना, शनि चालीसा का पाठ करना या सुनना, दोनों में से जो भी संभवत स्थिति बनती है इसे जरूर से कीजिएगा। याद रखिएगा, मंगल का जाप, हनुमान चालीसा का पाठ सुबह शाम दोपहर कभी भी कर सकते हैं, किंतु जो शनि का जाप, शनि चालीसा का पाठ है, ये आपको सूर्य अस्त होने के पश्चात ही करना है। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।